स्वागत है आपका। आज बात करेंगे कि मेडिसिन कैसे बनाई जाती है, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें। हम अक्सर बीमार होने पर दवा लेते हैं, जिसे फार्मास्यूटिकल ड्रग्स भी कहा जाता है। फार्मास्यूटिकल दवाएं रासायनिक पदार्थ हैं जो बीमारियों के लक्षणों को ठीक करने, रोकने या राहत देने में मदद करती हैं। नई दवा बनाने के लिए दवा कंपनियां काफ़ी रिसर्च और टेस्टिंग करती हैं। कुछ निश्चित कदम हैं जिनका आमतौर पर पालन किया जाता है। एक नई दवा बनाने में पहला कदम अनुसंधान है। वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं कि किसी बीमारी या लक्षण का क्या कारण है। वे कंप्यूटर मॉडल चलाने के लिए सुपर कंप्यूटर का भी उपयोग करते हैं। अगला चरण जानवरों पर परीक्षण है। एक बार जब उन्हें जानवरों पर परीक्षण में सफलता मिल गई, तो वे मनुष्यों पर परीक्षण शुरू करने की मंजूरी के लिए एफडीए के पास आवेदन करेंगे। मनुष्यों पर परीक्षण तीन चरणों में होता है। पहले चरण में 20 से 80 लोगों के एक छोटे समूह पर सुरक्षा के लिए दवा का परीक्षण किया जाता है। दूसरे चरण में प्रभावकारिता के लिए दवा का परीक्षण 100 से 300 लोगों पर किया जाता है। प्रभावकारिता इस बात का माप है कि दवा कितनी अच्छी तरह काम करती है। कुछ लोग वास्तविक दवा लेते हैं जबकि अन्य प्लेसबो लेते हैं। एक प्लेसबो सिर्फ एक चीनी की गोली है जिसमें कोई वास्तविक दवा नहीं है। यह चरण शोधकर्ताओं को यह निर्धारित करने में मदद करता है कि क्या दवा वास्तव में प्रभावी है। तीसरे चरण में लोगों के बहुत बड़े समूहों का परीक्षण किया जाता है, आमतौर पर 1000 से अधिक। इस चरण के दौरान प्रभावशीलता और साइड इफेक्ट का निर्धारण किया जाता है। नई दवा आवेदन, यदि परीक्षण सफल होते हैं तो दवा कंपनी नई दवा आवेदन के लिए एफडीए को आवेदन करेगी। अगर एफडीए ने मंजूरी दी तो दवा बेची जा सकती है। एक नई दवा बनाने में कई साल लगते हैं और आमतौर पर लाखों डॉलर खर्च होते हैं। सरकार के पास यह सुनिश्चित करने के लिए नियम है कि दवाएं यथासंभव सुरक्षित हैं। किसी दवा को बेचने से पहले कंपनियों को कुछ परीक्षण करने होंगे और आवश्यकताओं को पूरा करना होगा। दवाओं पर नज़र रखने वाली एजेंसी को केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन कहा जाता है। दवाओं के प्रकार अधिकांश कानूनी दवाओं को दो श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। प्रिस्क्रिप्शन दवाओं को खरीदने के लिए डॉक्टर की मंजूरी की आवश्यकता होती है। उन्हें फार्मासिस्ट द्वारा सौंप दिया जाता है जो यह सुनिश्चित करते हैं कि सही खुराक दी गई है और लोग दवा लेने का उचित तरीका समझते हैं। ओवर द काउंटर दवाएं बिना प्रिस्क्रिप्शन के खरीदी जा सकती हैं। इसके उदाहरणों में दर्द निवारक जैसे एडविल और एस्पिरिन, कफ सिरप और साइनस की दवा शामिल हैं। दवाएं कई तरीकों से दी जा सकती हैं जिनमें गोलियां, cream, eye drop, inhaler, mist आदि शामिल हैं। ज़्यादातर दवाओं के साइड इफ़ेक्ट होते हैं। आपको अपने द्वारा ली जाने वाली किसी भी दवा के लेबल को हमेशा पढ़ना चाहिए और निर्देशों, खुराक और चेतावनियों का पालन करना चाहिए। यदि आप किसी भी दुष्प्रभाव का अनुभव करते हैं तो तुरंत दवा लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से संपर्क करें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जल्दी ही एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें।